हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा 4 और 5 गणित विषय की workbook 2024-25 के आकलन पत्र 7 को हल करना सीखेंगे। हमने आपकी कार्यपुस्तिका के कार्यपत्रक 1 से लेकर 75 तक सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, वहाँ से आप बाकी सब क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखिए पहला प्रश्न, नीचे दी गई कि घड़ी में समय कितना है। तो देखो पिछली क्लास में मैंने बताया था कि जो छोटी सुई होती है वो घंटे की सुई होती है और जो बड़ी सुई होती है वो आपकी मिनट की सुई होती है। ठीक है, यहाँ पर जो एक कांटा है या जो एक अंक है वो 5 मिनट को बताता है। कितने को बताता है? 5 मिनट को। तो 2 पे कितनी होगी? 10 मिनट। 3 पे कितनी होगी? 15 मिनट। तो यानी नौ बजकर पंद्रह मिनट। समय कितना है? नौ बजकर पंद्रह मिनट। दूसरा, लंबाई का कौन सा माप सबसे बड़ा है इसमें से? लंबाई का कौन सा माप बड़ा है वो आपको बताना है। देखो ये 9 मिलीमीटर, ये 1 सेंटीमीटर और 1 मिलीमीटर, ये 2 सेंटीमीटर और 8 मिलीमीटर और ये है आपका 3 सेंटीमीटर। तो लंबाई का कौन सा माप बड़ा है वो आपको बताना है। तो <clears throat> देखो इनमें से जो बड़ा कौन सा है वो है आपका 2 सेंटीमीटर और 8 मिलीमीटर। ठीक, आगे अब आपको मैंने बताया था कि 1 सेंटीमीटर बराबर कितना होता है, तो 10 मिलीमीटर होता है। ठीक है, 1 सेंटीमीटर बराबर 10 मिलीमीटर और 1 मीटर बराबर कितना होता है, तो 1 मीटर बराबर होता है 100 सेंटीमीटर और 1 किलोमीटर बराबर कितना होता है, तो 1000 मीटर होता है। आगे तीसरा प्रश्न देखो, 500 ग्राम, 500 ग्राम कितनी बार? 4 बार है। तो देखो जब मैं 4 का गुणा 500 ग्राम से करूंगा तो कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा बच्चों 2 किलोग्राम। क्योंकि देखो 500 ग्राम और 500 ग्राम कितना हो गया? 1 किलो, और 1 किलो ये हो गया, तो 1 किलो और 1 किलो कुल मिला के 2 किलोग्राम। चौथा, यदि एक चॉकलेट 24 रुपए की है तो 3 चॉकलेटों का मूल्य कितना होगा? तो यानी देखो एक चॉकलेट की कीमत कितनी है? 24 रुपए। तो 24 को 3 बार जोड़ दो या 3 का गुणा 24 से कर दो, 24 48 72, कीमत कितनी कीमत होगी? 72 रुपए। पांचवा, निम्नलिखित सवालों का जवाब दें। ऊपर दिखाई गई घड़ी में हम क्या बता सकते हैं कि यह दिन है अथवा रात है, हाँ या नहीं लिखे। तो देखो इस घड़ी से हम ये नहीं बता सकते कि यह दिन है कि रात है, क्योंकि ये 12 घंटों की घड़ी है, तो हम लिखेंगे नहीं।
फिर घड़ी पर समय कितना है? देखो छोटी सुई किसको बता रही है? दो को, और बड़ी सुई आपके दस पे। देखो दस का मतलब कितना होगा? एक पे पांच मिनट, दो पे दस मिनट, तीन पे पंद्रह, चार पे बीस, पांच पे पच्चीस, छह पे तीस, सात पे पैंतीस, आठ पे चालीस, नौ पे पैंतालीस, दस पे पचास, यानी कि दो बजकर पचास मिनट। ठीक, दो मिनट बजकर आपके पचास मिनट। छठा, सही जवाब शून्य। सुबह के ग्यारह बजकर उनसाठ मिनट के तुरंत बाद क्या आता है? क्या आएगा? ग्यारह बजकर, सुबह के ग्यारह बजकर उनसाठ मिनट के तुरंत बाद क्या आएगा? तो देखो सुबह के ग्यारह बजकर उनसाठ मिनट के तुरंत बाद में आएगा ट्वेल्व पी एम। क्या आएगा? ट्वेल्व पी एम आएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, पी एम का मतलब होता है पोस्ट मेरिडियन और ए एम का मतलब होता है आपके एंटी मेरिडियन। तो रात के बारह से लेके दोपहर का जो बारह होता है उसके बीच का समय क्या होता है? ए एम होता है। और <clears throat> आपके दोपहर के बारह से लेके रात के बारह तक का जो समय होता है वो क्या होता है? पी एम होता है। तो यहाँ पर सही जवाब होगा आपका ब। आगे पांच पांच के अंतराल में पैटर्न को आगे बढ़ाइए। पांच पांच के अंतराल में आपको पैटर्न को आगे बढ़ाना है। देखो पांच में पांच जुड़ा तो दस, ठीक है, दस में पांच जुड़ा तो पंद्रह, पंद्रह में पांच जुड़ा तो बीस, है ना। अब देखो बीस में पांच जोड़ेंगे पच्चीस, फिर तीस, फिर पैंतीस, फिर चालीस, फिर पैंतालीस और पचास। इसी तरह तैंतालीस में पांच जुड़ा तो अड़तालीस, अड़तालीस में पांच जुड़ा तो तिरपन, तिरपन में पांच जुड़ा तो अट्ठावन, अट्ठावन में पांच जुड़ा तो तिरसठ, फिर अड़सठ और फिर तिहत्तर, फिर अठहत्तर, फिर तिरासी और फिर अठासी। आपको पांच पांच का गैप लेना है, यानी पांच पांच आगे जोड़ते जाना है। दूसरा आठवां, यहाँ पर कितने की कूद हो रही है उसके आधार पर आगे की संख्या बढ़ाओ। देखो इक्यावन से दो कूदा तो तिरपन, तिरपन से दो कूदा तो पचपन, पचपन से दो कूदा तो सत्तावन, फिर उनसाठ, उनसाठ से दो कूदा तो इकसठ, फिर दो कूदा तो तिरसठ और फिर दो कूदा तो पैंसठ। तो इस तरह हमने आज की इस क्लास में आपके आकलन सात के सभी प्रश्नों के हल बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के हल आपको बहुत अच्छे समझ में आ गए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।